Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं सीमा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और आशा करती हूँ मेरे सभी दोस्त बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ मैं अपनी वीडियो शुरू करती हूँ। तो मेरा टॉपिक आज आपके साथ बात करने का, क्योंकि अभी भाई दूज का भाई दूज गया है तो इसलिए मेरी जो मेरे दो भाई है तो वो लोग भी अभी, क्योंकि मैं प्लांट्स मुझे बहुत पसंद है तो वो लोग भी अभी मुझे पॉट्स और प्लांट ही गिफ्ट करते हैं, कोई भी ओकेशन हो। तो इस बार भी भाई दूज में ये जो पाम है marginata, drecena marginata पाम बोलते हैं इसको, ये एक बहुत ही अच्छी सेमी इंडोर प्लांट है। तो ये प्लांट मेरे पास नहीं थी तो मेरे भाई ने मुझे ये प्लांट गिफ्ट की थी। तो मैंने सोचा कि ये वीडियो भी आपके साथ शेयर कर लूँ कि मेरे भाई ने मुझे क्या प्लांट गिफ्ट किया है। हालांकि मैंने इस इसकी जो रिपोर्टिंग है मैंने कर दी थी, सोचा था कि वीडियो नहीं बना पाऊँगी, लेकिन आ, सोचा कि नहीं इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर कर लूँ फ्रेंड्स। तो इसकी वीडियो, इसकी फुल केयर टिप्स के बारे में मैं बात करूंगी आपसे। ये भी एक बहुत ही अच्छी ड्रेसिना की वैरायटी है। वैसे तो ड्रेसिना में बहुत सारी वैरायटी है, ये एक वैरायटी है drecena marginata. तो ये एक लो केयरिंग प्लांट है, ठीक है। तो इसकी केयर के बारे में मैं बात करूंगी, मेरे साथ बने रहिए फ्रेंड्स। और अगर किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरे हर वीडियो आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करती हूँ वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट देख रहे हो, एक्चुअली ये एक सेमी इंडोर प्लांट है। कोई कोई लोग इसको फुल्ली इंडोर में रख देते हैं तो इसकी जो लीव्स है वो ख़राब होने लगती है, तो इसीलिए आप इस प्लांट को सेमी इंडोर बोल सकते हो। इसीलिए क्योंकि ये प्लांट अगर आप इसको डायरेक्ट सनलाइट पे रखते हो तो भी अच्छा नहीं चलता। अगर आप पूरी डार्क में आप इसको रख दो, एकदम सनलाइट जहाँ नहीं पड़ती हो, अगर आप इसको वहाँ रख दो तो भी ये अच्छे तरीके से नहीं चलती। तो इसीलिए हम इसको सेमी इंडोर बोलते हैं। तो इंडोर पे अगर आप रखते हो तो विंडो के पास जहाँ डायरेक्ट सनलाइट ना पड़ती हो, इनडायरेक्ट सनलाइट जहाँ पड़ती हो, आप इसको वहाँ रखो, अच्छे तरीके से चलती है। और अगर आप इसको आउटडोर इस पर आप इसको लगाते हो तो आप इसको जहाँ एकदम ही डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ती हो, लेकिन डायरेक्ट इनडायरेक्ट सनलाइट धूप आती हो तो भी आप इसकी, आपकी जो ये प्लांट है बहुत अच्छे तरीके से चलती है। तो अगर आप इसकी जो सन की रिक्वायरमेंट है अगर आप अच्छी तरीके से पूरा करो तो आपकी ये जो प्लांट है इसकी जो लीव्स है बहुत ही अच्छी कलरफुल हो जाती है। रेड और ग्रीन में ये इसकी जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत ही अच्छी तरीके से होती है। लेकिन फ्रेंड्स, ये प्लांट अगर आप बहुत जल्दी इसको बड़ा करना चाहते हो तो नहीं होगा, क्योंकि ये एक थोड़ी सी इसकी जो आ, ग्रोथ है वो थोड़ी सी धीमी है, दूसरी प्लांट की मुकाबले ये थोड़ा सा धीमा बड़ा होता है। तो इसलिए आप परेशान मत हो, अगर आप लगाया, आपने लगाया भी है और लगाना चाहते हो तो आप इसको लगा सकते हो, लेकिन इसकी ग्रोथ थोड़ी सी धीमी चलती है, ठीक है। तो ये गई है इसकी सनलाइट की बात। अभी मैं बात करती हूँ इसकी जो मिट्टी है। मैंने तो मैं हर प्लांट के लिए जो मिट्टी मैं यूज़ करती हूँ वही आपके साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि आ, मैं लगभग सभी प्लांट पे एक जैसे मिट्टी रेडी करती हूँ। मैंने इस पर लिया है फोर्टी परसेंट मैंने gardening सॉइल लिया है, थर्टी परसेंट मैंने वर्मी कॉम्पोस्ट लिया है और मैंने थर्टी परसेंट मिलाया है जो गोबर खाद होती है, सड़ा हुआ गोबर खाद, उसको मैंने अच्छी तरीके से सोलराइज करके फिर इसको मैंने आ, मिक्स किया है इसके साथ। और मैंने लिया है टेन परसेंट बालू मिट्टी, ताकि आपकी मिट्टी बहुत अच्छी हो। और आ, इसके साथ मैंने मिलाया है एंटी फंगल जो पाउडर होती है, साफ मिला सकते हो या फिर कोई भी जो भी एंटी फंगल है आपके पास आप इसको मिला सकते हो। इसको मिला के मैंने एक अच्छी पॉटिंग मिक्स मैंने रेडी करके इसको मैंने लगा दिया। और एक बात फ्रेंड्स, अगर आप जो भी प्लांट्स लगाते हो अगर पॉटिंग मिक्स आपकी अच्छी हो तो उतना ज़्यादा आपको इसको रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसलिए जब भी आप प्लांट लगाते हो मिट्टी का ध्यान ज़रूर ही रखना। उसके बाद आती हूँ इसके पॉट पे। मैंने इसकी ये जो पाम देख रहे हो इसके लिए बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने बारह इंच का एक गमला लिया है क्योंकि मैं इसको सेमी इंडोर पे रखूँगी, डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ेगी, इसलिए मैंने इसके लिए प्लास्टिक की पॉट ही मैंने यूज़ किया। अगर आपके पास मिट्टी की पॉट है, सेरेमिक पॉट आपके पास है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा अच्छा है सेरेमिक पॉट, बहुत ही अच्छी होती है प्लांट्स के लिए, लेकिन मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है तो इसलिए मैंने प्लास्टिक की पॉट ही मैंने यूज़ किया है। और जो भी पॉट आप यूज़ करोगे हमेशा ही ध्यान रखना कि पॉट पे एक अच्छी होल हो। होल होना बहुत ही ज़रूरी है। प्लांट्स को पानी चाहिए या फिर प्लांट को कम पानी चाहिए ये कोई बात नहीं है, लेकिन पॉट की जो जो होल है वो अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर पॉट की जो पॉट की जो मिट्टी होती है उस पर अगर पानी जम जाए तो बहुत ही प्लांट के लिए ख़राब होती है। इसलिए आप जब भी प्लांट लगाते हो पॉट की जो जो होल है वो एक अच्छी होल होना चाहिए, ठीक है। तो और फिर फ्रेंड्स आप क्या करोगे, आप जो पॉट है वो बारह इंच का गमला मैंने लिया है, आप भी ऐसे ही ले सकते हो, बहुत ज़्यादा बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये गई पॉट की बात, गई सनलाइट की बात, मिट्टी की बात भी गई। अब आती हूँ इसकी पानी की रिक्वायरमेंट पर। इसको जो है पानी बहुत ही कम लगती है। इस प्लांट की जो पानी की रिक्वायरमेंट है बहुत ज़्यादा नहीं है। आप इसको जो इसकी जो ऊपर की जो मिट्टी है, आप देखो ऊपर की मिट्टी पूरी ड्राई है, अभी तक मैंने पानी इस पर नहीं दिया है। तो इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी मत करना। ऊपर की ऊपर की लेवल की जो मिट्टी है उसको पूरी तरीके से ड्राई होने के बाद ही आप इस पर आ, पानी का यूज़ करो, आप पानी दो, हर रोज़ पानी दो या, लेकिन इसको आप चेक करके, मिट्टी को चेक करके पानी दो। अगर ड्राई हो जाती है, एकदम ही ड्राई हो गई ऊपर की लेवल, तो ही आप इस पर पानी दो, वरना पानी देने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। ये गई पानी की बात। पानी आप ध्यान से ही देना इस इस पर।
और फिर जो बिगिनर्स है वो भी इस प्लांट को लगा सकती है, क्योंकि उतना ज़्यादा ध्यान रखने की बात ही नहीं है, आप इसको लगा सकती हो बिगिनर्स भी। अब आती हूँ इसकी खाद पे। तो इस प्लांट को जो है फ्रेंड्स उतना ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप एक बार इसकी मिट्टी अच्छी तरीके से रेडी करके आप इसको लगा देती हो तो उसको उतना ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। इस प्लांट को जो है लगभग आप डेढ़ या दो साल में आप इसकी रिपोर्टिंग कर सकते हो। अगर आप रिपोर्ट नहीं कर सकते तो फिर आप क्या करोगे, इसकी आधी पॉट की आधी मिट्टी चेंज, आधी मिट्टी हटा के उसके बाद आप इस पर गोबर खाद और वर्मी कंपोस्ट मिला के आप इसकी इसको फील कर दो, तो आपको एकदम उठा के आपको रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है। और ये उतना ज़्यादा हैवी फीडर नहीं है उसकी, इसलिए इसको इतना ज़्यादा खाद नहीं चाहिए, ठीक है। तो खाद मैं क्या करती हूँ, मैं आ, क्योंकि आ, दूसरे प्लांट के लिए मैं तो हमेशा ही ऑर्गेनिक चीज़ ही इस्तेमाल करती हूँ, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही यूज़ करती हूँ, और वो भी आ, घर पर एकदम फ्री वाला जो होती है मैं वो बनाती हूँ। तो इसलिए दूसरे प्लांट के लिए जब भी मैं रेडी करती हूँ जो जो फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र होती है, जैसे कि बनाना पील फर्टिलाइज़र हुआ, या फिर जो है आप काव डंग को भिगो के उसकी पानी को आप दे सकते हो, या फिर आप इसको जो खली का पानी होती है उसको भिगो के आप दे सकते हो। तो इस तरीके से आप इसकी देखभाल कर सकते हो। बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है और इस बहुत ही लो केयरिंग प्लांट है। तो सभी बात मैंने आपके साथ शेयर कर ली। और अब आती हूँ आपकी इसकी जो आ, इस, जो इस पर इंसेक्ट का अटैक, इस पर इंसेक्ट का अटैक बिल्कुल भी नहीं होता। कभी क्या होता है, अगर आप इसको गार्डन पे लगाया हुआ होता है तो क्या होता है, दूसरे प्लांट पे जब मिलीबग का अटैक होता है तो मिलीबग क्या होता है, इसकी प्लांट के ऊपर भी, ऊपर की जो लीव्स है उस पर भी मिलीबग हो आ जाती है कभी कभी। इसके लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हो, या फिर और एक चीज़ आप कर सकते हो, क्योंकि इस पर इसकी जो लीव्स है आप क्या कर सकते हो, थोड़ी सी जो डिटर्जेंट है, थोड़ी सी जो या फिर थोड़ी सी बेबी शैम्पू आप लेके एक कॉटन कपड़े पे ले लेके अगर आपकी इस प्लांट पे मिलीबग का अटैक हुआ तो आप इसके लीव्स को थोड़ा सा ऐसे ऐसे पोंछ दो, ठीक है। तो इससे ही मिलीबग का अटैक नहीं होगा। तो इस इस तरीके से आप इसकी देखभाल कर सकती हो, इसकी केयर कर सकते हो और बहुत ही अच्छी तरीके से चलती है। अगर इसके बारे में कोई भी क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हो तो आप पूछ सकते हो। और फ्रेंड्स एक बात आपसे बोलनी थी, अगर आप भी ऐसे ही आप कोई भी ओकेशन पे फ्रेंड्स को, भाई को, बहन को, दोस्त को, किसी को भी अगर एक गिफ्ट के साथ साथ एक प्लांट भी गिफ्ट कीजिए तो आपको भी अच्छा लगेगा। ये हमारे जो धरती है वो भी ग्रीन रहेगी और अच्छा होगा, बहुत अच्छा भी फील होगा। जैसे मेरे भाई ने किया है, मुझे ये प्लांट मैंने मुझे गिफ्ट किया है, तो ऐसा आप भी कर सकते हो, मैं भी ऐसा ही करती हूँ। तो आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए और प्लीज़ वीडियो को एक थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक they देना। आपकी लाइक बहुत ही हम लोगों को मोटिवेट करती है और आपकी <laughs> डिसलाइक तो पता, डिसलाइक अच्छा नहीं लगता।
फिर भी अगर पसंद ना आए तो आप तो डिसलाइक ही दोगे। तो इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ फ्रेंड्स। अच्छी रहिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए और एक प्यारा सा गार्डन बनाइए। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.